जैहिन दोस्तों वेलकम बाक टूट्यूब टॉटॉक तोस्तों जैसा है कि आप लोग जानते हैं कि 18 और 19 नमेंबर के बीच में काफी सारा content OTT platforms और सिनेमा में रिलीज होने वाला है और मेरे पास अल्रेडी काफी सारे comments आ चुके हैं कि मैं एक list provide कर पाऊं आप लोगों को जिसमें मैं आपको exactly बताऊं कि 18 और 19 तारीक के बीच में आपको क्या कुछ देखने को मिलेगा और most importantly ये कितने बजे रिलीज होगा इसके लेकर काफी सारे comments मेरे पास अल्रेडी आ चुके हैं तो दोस्तों इस वीडियो में आपको exactly पता चल जाए कि 18 और 19 नमंबर के बीच में आपको क्या कुछ रिलीज होके देखने को मिलने वाला है और most importantly इसका exact release time क्या होने वाला है तो दोस्तों इस सब की पूरी जानकारे के लिए वीडियो को पूरा सुनना कहीं भी skip मत करना चानल को जरूर सब्सक्राइब करना क्योंकि ऐसी information मैं आपके लिए हमेशा लेकर आता रहता हूँ मेरे Instagram और Telegram से अगर मुझसे connected रहोगे तो वहाँ पर आप मुझसे direct सवाल भी पूछ सकते हो वहाँ पर मैं आपने काफी सारे subscriber की मदद हमेशा करता रहता हूँ तो आईए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं और आपको exactly बताते हैं कि अगले दो दिनों में आपको क्या कुछ कितने बजए कौन से platform पे release होके देखने को मिलेगा दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं 18th November से 18 November की सुभे नेट्फिक्स पे आपको क्या content देखने को मिलेगा तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं Just Shot of Perfect ये एक movie है जो कि नेट्फिक्स पे release होगी सिर्फ English language में release होगी और दोपैर को एक बच के 30 मिनट पर देखने को मिलेगी 18 November का दूसरा बड़ा release जो आपको देखने को मिलेगा नेट्फिक्स पे वो है Dogs in Space ये एक anime series है जो कि Hindi और English दोनों ही languages में release होगी और दोपैर को देखने को मिलेगी इसके अलावा The Princess Switch 3 ये एक English film है जो आपको दोपैर को देखने को मिलेगी इसके साथ साथ दोस्तों तो Six Life of College Girls ये एक HBO Max Original Adult Series है जिसे दोस्तों HBO Max पर इंडिया टाइम के इसाप से दुपैर को देख बजे के आज पास release किया जाएगा और इसे सिर्फ English में release किया जाएगा दोस्तों ये तो हो गए 18 November के दिन की बात अब बात करते हैं शाम की जब 18 November की रात को आपको बहुत सारा content अलगलग platforms पर देखने को मिलेगा सबसे पहले अगर बात करूं Disney Hot Star की तो दोस्तों Cash Movie जो की एक बहुत बड़े स्कैम की कहानी होने वाली है और इसमें आपको एक Crime Drama Funny Way में दिखाया जाएगा तो दोस्तों Cash Movie आपको Disney Hot Star पर 18 November की रात को 12 बज़े से stream होते हुए देखने को मिल जाएगी इसके साथ साथ दोस्तों Most Eligible Bachelor 2 की एक तेलगू मूवी है और आहा वीडियो पे अब रिलीज होने वाली है इसकी लीड में अख्य लके निनी और साथ में पूजा हेगडे और ये एक romantic drama मूवी है जो लास्ट बन सिनेमाज में रिलीज हुई थी अब फाइनली से OTT प्लाटफॉर्म पे रिलीज क्या जा रहा है और Most Eligible Bachelor आपको आहा वीडियो के प्लाटफॉर्म पे देखने को मिलेगी और 18 नवेंबर की रात को जैसे ही 12 बजेगा और 19 नवेंबर चालोगा आपको ये आहा वीडियो पे देखने को मिल जाएगी इसके अलावा दोस्तों पॉन मनिकवल जिसकी लीड में अब प्रभुदेवा और ये एक एक एक्शन थ्रिलर मूवी है इसे भी डिस्नी होट स्टार पर रिलीज क्या जाएगा 18 तरिक की रात को 12 बजे से और दोस्तों इसी के साथ साथ अद्भुतम जो की एक तेलिगू मिस्ट्री ड्रामा सीरीज है जो आपको कुछ लाइफ लेसंस देके जाने वाली है इस मिस्ट्री ड्रामा सीरीज को दोस्तों डिस्नी होट स्टार के प्लाटफॉर्म पर अब एक साइफाई हॉरर मुवी है जो आपको एक टाइम लूप की कहानी बताने वाली है लेकिन जो बड़ा रिलीस होने लिफ पर आपको देखने को मिलेगा 18 नवेंबर की रात 12 बजे से वो है योर अनौर का सीजन 2 जिसको आपको लीड में देखने को मिलने वाले है जिमी शे जो अब फाइनली US VOD पर रिलीस होने वाली है 19 नवेंबर की इसकी डेट है most probably या तो ये रात को 12 बजे आ जाएगी नहीं तो अगले दिन दुपैर को देखने को आपको ये देखने को मिल जाने चाहिए 19 नवेंबर को इसके बाद दोस्तों The Last Resort ये एक Mystery Crime Thriller फिल्म है जो क रिलीस होने वाली है Blink Bank के चानल पर और दोस्तों इसकी लीड में आपको देखने को मिलेंगे ब्रिजिंदर काला और रिच्चा सिना और दोस्तों इस मूवी को भी 18 नवेंबर की रात को 12 बजे के आसपास Blink Bank के चानल पर रिलीस कर दिया जाएगा उसके बाद आएगा 19 न सिर्फ शुरू के तीन एपिसोट को रिलीस किया जाएगा और उसके बाद हर वीक आपको एक एपिसोट देखने को मिलेगा और इस सिरीज को इंगलिश के साथ साथ हिंदी डब्ड लैंगवेज में भी रिलीस किया जाएगा और 19 नमेंबर को सुबे 5-6 बजे के बीच में आपको देखने को मिल जाएगी लेकिन जो सबसे बड़ा धमाका उनने से नमेंबर को होगा वोगा धमाका मूवी से जो कि आरियन कार्थिक स्टार एक मोस्ट एवेटिड मूवी है और टेरर लाइव मूवी का रीमेक है ये एक क्राइम थ्रिलर मूवी होने वाली है जो लेड़ बज़े आपको देखने को मिल जाएगी इसी के साथ साथ दोस्तों एक बहुत इंपोर्टेंट के ड्रामा जो की कोरियन ड्रामा लवर्स के लिए एक काफी इंतजार था जिसका वो है हैल बाउंड हैल बाउंड सीरीज दोस्तों अब रिलीज होने जारी है होके आपको हेल बाउंड हिंदी में देखने को मिल जाएगी इसके अलावा दोस्तों दुपैर को डेड़ बज़े और भी काफी सारा कॉंटेंट रिलीज होने वाला है जिसमें काफी लोग इंतजार कर रहे हैं काव बॉई बिपॉप का क्योंकि ये जो मुवी है इसे भी ह लिटल सिंगम समुंदर का सिकंदर ये एक एनाईम सीरीज है और प्रोसेशन ये एक डॉक्यू सीरीज है ये सब भी आपको दोस्तों दुपैर को डेड़ बज़े नेट्फिक्स पे देखने को मिल जाएंगे दोस्तों बात करूं कुछ सिनेमा रिलीजिस की जो 19th November को आपक इंग्लिश मूवी है जिसे हिंदी डब्ड वर्जन में भी इंडियन सिनेमाज में रिलीज किया जा रहा है सिर्फ इसका थियेटर रिलीज फिलाल हो रहा है और इसके भी शोज आपको दोस्तों सुबह साड़े गारा बज़े के आसपास देखने को मिल जाएंगे दोस्तों वर्निंग ये एक पंजाबी मूवी है जो सिनेमाज में रिलीज होने वाली है इसकी लीड में गिप्पी करेवाल और इस मूवी से पहले एक सिरीज बनके इसके दो एपिसोज और यूट्यूब पे आ गए थे उसके बाद इसके प्रोडूसर ने फैसला किया कि वो इसे एक मूवी में कनवर्ट करेंगे फाइनली अब वार्निंग मूवी सिनेमाज में रिलीज हो रही है 19th November को और आपको दोस्तों ये मूवी दुपैर को एक बज़े के आसपास शोज जो है इसके चालो होने शुरू हो जाएंगे इसके साथ साथ दोस्तों आपको Spencer जो कि एक English जिसका नाम है New World और इससे सिर्फ Korean और English Languages में रिलीज किया जाना है और इसको Netflix पे दोस्तों दुपैर को डेड़ बज़े के आसपास 20th November को रिलीज किया जाएगा तो दोस्तों मैंने आपको completely this release time के साथ दे दी आपको इन में से सबसे जादा किसका इंतजार है मुझे comment section म जरूर बताना है तो दोस्तों ये थी मेरी update जा मैंने आपको exactly बता दिया कि क्या कुछ release होने वाला है अगले दुनों में और उनका release time में बता दिया release time में कभी-कभी changes हो सकते हैं क्योंकि ये सब channel के उपर depend करता है तो ये मेरे best estimates हैं अगर कुछ गडबड हो जाए तो दोस् पुब टॉब टॉप